सब्सक्राइब कीजिए Unpaidguruji चैनल को, दबाइए बेल आइकन को लेटेस्ट एजुकेशन वीडियोस देखने के लिए।
हाय गाइस, मैं Akanksha Patel. आज हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कस करेंगे कि क्या ऑडियो और वीडियो रिकॉर्डिंग है जो वो हम कोर्ट में evidence के रूप में मान होगी या नहीं होगी। तो टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, अगर आपने हमारा YouTube channel Unpaid Guruji subscribe नहीं करा है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो लेट्स स्टार्ट दिस टॉपिक। और जब हम लोग कोई कोई रिकॉर्डिंग स्टार्ट करते हैं, आज के ज़माने में सबके पास एंड्रॉइड फ़ोन है और कोई भी लड़ाई झगड़ा होता है वो लोग रिकॉर्डिंग करना स्टार्ट कर देते हैं कि हम इसको evidence के रूप में दिखाएंगे कि हाँ ये बंदा गलत है, ये नहीं है, मतलब हम अपनी सफाई या हम अपने आप को निर्दोष साबित करने के लिए इस evidence का यूज़ करते हैं और करना भी चाहिए। तो सबसे पहले इसकी लेकिन कुछ कंडीशंस हैं जो जो मान्य है कोर्ट में। सो, अगर ये कंडीशन, अगर कोई रिकॉर्डिंग या video जो आप evidence के रूप में देना चाहते हो अगर ये फॉलो करती है तो कोर्ट हंड्रेड परसेंट उसको मान्य करेगा या आप उसको evidence के रूप में दे सकते हो। तो क्या कंडीशन है? सबसे पहली कंडीशन है कि बिना एडिट किए हो, मीन्स वो जेन्युइन हो, उसमें कोई भी काट छाट ना की गई हो। अगर कोई आप video या audio दिखा रहे हो तो उसमें जैसा आपने रिकॉर्ड करा है वैसा ही होना चाहिए। अगर आप उसमें कुछ भी एडिट करते हो तो कोर्ट उसको खारिज कर देगी, मीन्स उसको नहीं मानेगी कि ये आपका रिकॉर्डिंग जो है वो गलत है, सो कोर्ट उसको नहीं मानेगी। क्योंकि जब भी आप ए, किसी व्यक्ति के खिलाफ अगर आप evidence दे रहे हो तो कोर्ट उसकी पूरी तरह से छानबीन करती है कि हाँ ये सही है, क्योंकि किसी की लाइफ का सवाल होता है तो कोर्ट ऐसे नहीं मानेगी। सो सबसे पहली कंडीशन है कि जो video हो वो बिना एडिट किए हो। सेकंड क्या आता है कि जो आप evidence दे रहे हो, इलेक्ट्रॉनिक evidence दे रहे हो, वो केस से रिलेटेड होना चाहिए पर्टिकुलरली कि अगर क्रिमिनल का केस है तो आप जैसे सिविल को लेके आपका कोई लड़ाई झगड़ा हुआ है तो आप उसको दिखाओ तो नहीं मानेगा, या सिविल को लेके कोई लड़ाई झगड़ा हुआ है आप क्रिमिनल का उसको प्रूफ दो तो कोर्ट नहीं मानेगा। तो सबसे इम्पोर्टेंट है कि जो आप उसको evidence दे रहे हो वो उस केस से पर्टिकुलरली रिलेटेड होना चाहिए। थर्ड पॉइंट आता है कि ये कितने लंबे समय से आपने उसको कलेक्ट करके रखा है, क्योंकि हर चीज़ की एक लिमिट होती है, इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें हैं खराब भी हो जाती हैं। सो अगर अगर आपका बहुत लंबे समय से रखा हुआ है तो उसमें कहीं ना कहीं स्क्रैच आएगा और वो साफ नहीं दिखाई देगा क्या बोल रहा है क्या उसमें है। तो कोर्ट ने इसका एक टाइम बताया है कि अगर पाँच साल से कम समय का कोई evidence है और वो क्लियरली है तो कोर्ट उसको मान्य करेगी evidence के रूप में।
और सबसे इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है कि हम लोग ये सारी इलेक्ट्रॉनिक जो evidence है वो किस सेक्शन के अंतर्गत बता सकते हैं या किस एक्ट के अंतर्गत बताया गया है, तो ये है Indian evidence act section 65 B, जिसमें बताया गया है कि इलेक्ट्रॉनिक अभिलेखों की ग्राह्यता means admissibility of electronic record. आप इसके अंतर्गत इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड को evidence के रूप में प्रस्तुत कर सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट आता है कि जिसकी रिकॉर्डिंग आपने करी है, जिस व्यक्ति की आपने रिकॉर्डिंग की है, वो पर्टिकुलरली पर्सन आइडेंटिफाई होना चाहिए कि हाँ यही व्यक्ति है जिसकी हमने रिकॉर्डिंग करी है। अगर आप किसी की रिकॉर्डिंग कर लो और किसी को फंसाओ तो ये उल्टा आपके ऊपर कहीं ना कहीं फंस जाएगा और कोर्ट उसको खारिज कर देगी, मानेगी नहीं कि। तो सबसे पहली बात है कि जिस पर्सन की आपने रिकॉर्डिंग की है वो पूरी तरह से वो ही पर्सन होना चाहिए, उसकी आइडेंटिफाई हो करना चाहिए कि हाँ ये इसी की ही है। और सबसे लास्ट पॉइंट ये आता है कि जिसकी आप वॉइस रिकॉर्ड या रिकॉर्डिंग करी है या ऑडियो या video जो भी evidence है वो एक्यूरेट होना चाहिए, वो सबको समझ में आना चाहिए कि हाँ ये रिकॉर्डिंग पूरा तरह से दिख रही है। अगर उसमें थोड़ी सी भी स्क्रैच है या थोड़ा सा भी मिस है तो कोर्ट उसको नहीं मानता है कि आ, क्या फ़ायदा ये किसी को गलत साबित करे या उसको कुछ अगर समझ में नहीं आता है, कुछ आवाज़ या क्लियरली कुछ नहीं होती है तो कोर्ट उसको खारिज कर देता है, नहीं मानता है। मीन्स उसमें किसी भी तरह का डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए। ऑडियो और वीडियो रिकॉर्डिंग आप लोग कहाँ कहाँ यूज कर सकते हो? मोस्टली करी जाती है जहाँ पे ब्लैकमेलिंग हो रही है या जहाँ पे रिश्वतखोरी हो रही है या जहाँ पे आपको लड़ाई झगड़े के रूप में आपको लग रहा है कि हाँ ये evidence है, तो कोर्ट आप उसको रिकॉर्ड कर सकते हो, वीडियो और ऑडियो कोर्ट उसको मान्य करेगा, बशर्ते उसमें कोई भी एडिट नहीं होना चाहिए, क्योंकि कोर्ट ये कभी नहीं चाहेगी कि कोई भी बेकसूर फंसे। मतलब उसका कहना ये होता है कोर्ट का कि सौ गुनहगार छूट जाए बट एक बेकसूर को सजा नहीं होनी चाहिए। सो जो भी evidence होता है उसकी सबसे पहले जांच होती है, सब देखा जाता है कि हाँ आप इसके रूप में आप दे सकते हो। सो इसलिए कई जगह काफ़ी इसके बेनिफिट है, यूज़ कर सकते हैं लोग। सो आपको हमारा वीडियो कैसा लगा आप प्लीज़ इसे कमेंट करिए और जो भी आपके मन में शिकायत है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए एंड बताइए कैसा लगा। So thank you for watching this my video. So bye bye.